नमस्कार दोस्तों, YouTube के जड़ी बूटी ज्ञान चैनल में आप सभी का एक बार फिर तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस नायाब वृक्ष के बारे में जानकारी लेकर आए हैं, वह श्रेष्ठ फल मांगलिक व धार्मिक कार्यों में इतना महत्वपूर्ण है कि हवन, इष्ट दर्शन, विवाह आदि कार्य इसके बगैर पूर्ण नहीं होते। खाद्य पदार्थों, औषधियों, स्वाद वृद्धि हेतु इसका खूब प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इसे नारियल, नारिकेल, स्कंद फल, नारल, नारिकेलुमु, तेंगा, नारगिल, नालियर, टेंगू, कोकोनट तथा कोकस न्यूसीफेरा आदि नामों से जाना जाता है। विश्व में सर्वाधिक नारियल का उत्पादन फिलीपींस में किया जाता है। इसके अलावा भारत, श्रीलंका, मलाया, वेस्ट इंडीज में भी इसकी खूब उत्पादन किया जाता है। भारत की बात करें तो यहाँ केरल, तमिलनाडु, गोवा, कर्नाटक, गुजरात, उड़ीसा तथा अंडमान निकोबार आदि में भी इसका उत्पादन खूब मात्रा में किया जाता है। इसके वृक्ष 60 से लेकर 90-100 फीट तक भी ऊंचे हो जाते हैं। नारियल वृक्ष का तना स्थूल, कृष्ण वर्ण वाला, धूसर वर्ण का इस होता है। इसके पेड़ों से शाखाएं, प्रशाखाएं यानी टहनियां निकलती हैं। इसके पत्र बड़े-बड़े संयुक्त 8 से 18-20 फुट तक लंबे हो जाते हैं। इसके पत्रक 2 से 3 फुट लंबे रेखाकार होते हैं। इसके पुष्प बंद अनेक मंजरियों में बटे रहते हैं, जिस पर निचले भाग में नर व मादा पुष्प लगे रहते हैं, लेकिन ऊपरी भाग में केवल नर पुष्प आते हैं। स्त्री पुष्प गोल आकृति वाले बड़े व कम संख्या में होते हैं, जबकि नार नर पुष्प जो होते हैं वे छोटे, सुगंधित तथा संख्या में अधिक होते हैं। इसके फल अंडाकार, त्रिकोणीय तथा 10 से 12-13 इंच लंबे होते हैं। नारियल के वृक्ष पर वर्ष भर फूल लगते रहते हैं। कच्चे फल हरे, चिकने, पानी से भरे होते हैं। पके फलों का आवरण कठोर रेशों से घिरा तलयुक्त तैलयुक्त होता है। दोस्तों, नारियल के फल के साथ ही एक छोटा सा बीज होता है जिसे अंकुर या किल्ला कहते हैं। इसे ही नया वृक्ष बनता है। चलो अब बात करते हैं नारियल के गुण धर्मों, प्रकृति, विपाक आदि के बारे में। नारियल में मधुर रस, गुणों में गुरु, स्निग्ध गुणयुक्त, विपाक में मधुर तथा शीत वीर्य यानी ठंडी प्रकृति का होता है।
यह वात पित्त का शमन करने वाला होता है। नारियल खाने के बाद कभी भी पानी का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे तीव्र कफ प्रकोप होने की पूरी संभावना रहती है। दोस्तों, चलो अब बात करते हैं नारियल के प्रयोज्य अंगों, मात्रा आदि के बारे में। नारियल के वृक्ष के जो कच्चे पके फलों, पुष्पों, तेल, मूल, अक्षार फल के पानी का खूब प्रयोग किया जाता है। अगर नारियल के फल को लेते हैं तो 20 से 30 ग्राम तक तेल लेते हैं तो 10 से 20 बूंद तक, और अगर अक्षार लेते हैं तो चार रत्ती से एक ग्राम तक की मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं नारियल के कुछ स्वास्थ्य लाभों के बारे में। नारियल एक ऐसा फल है जिसका वर्ष भर प्रयोग किया जाता है। ताजे नारियल की गिरी मांस तत्व को बढ़ाने वाली तथा इसमें वसा, द्राक्षा, शर्करा, इच्छु शर्करा तत्वों की भरपूर मात्रा होती है। इसके तेल में लारिक अम्ल, केप्रिलिक अम्ल, पोमेटिक अम्ल, स्टीरिक अम्ल के ग्लिसराइड्स होते हैं, जबकि नारियल के पानी में प्रोटीन, इच्छु शर्करा, chlorides, vitamin A, vitamin B खूब पाए जाते हैं तथा इसके अक्षार में पोटास की भरपूर मात्रा होती है। नारियल ठंडा, मधुर, बल शक्ति बढ़ाने वाला, शरीर को हष्ट पुष्ट बनाने वाला, संभोग शक्ति वर्धक, महीना लाने वाला, अनुलोमक आदि गुणों से युक्त होता है। इसे एक आदर्श आहार माना गया है। यही नहीं, इसकी गिरी में रेशे यानी फाइबर की खूब मात्रा होने के कारण यह कब्ज को दूर करने में भी बहुत सहायक है। इससे आंतों में चिकनाई आ जाती है और कई प्रकार के रोगों को दूर करने में भी यह मददगार है। यह पाचन तंत्र, रक्तवह तंत्र तथा मूत्रवह संस्थान के रोगों का नाश करता है। कच्चा पक्का दोनों ही तरह का नारियल फल श्रेष्ठ ऊर्जा शक्ति देने वाला होता है। दोस्तों, अगर शरीर पतला है, दुबला कमजोर है, शरीर हड्डियों का ढांचा जैसा लगता है, वजन भी कम है, पाचन तंत्र सबल है, तो नारियल की गिरी का प्रयोग गुड़ या शक्कर के साथ करने से शरीर खूब पुष्ट, क्रांतियुक्त, शक्ति संपन्न बन जाता है, क्योंकि यह शीत वीर्य वसा भी इसमें खूब होती है, जो शरीर में शीघ्र शोषित होकर वसा व मांस की वृद्धि करती है।
दोस्तों, हृदय की कमजोरी दूर करने का, जो हृदय को शक्ति प्रदान करने के लिए नारियल का पानी खूब लाभकारी है। यह शरीर की जो रोगकारी शक्ति है, मतलब रोग को दूर करने वाली शक्ति है, उनको ताकत प्रदान करती है, विष पदार्थों को बाहर निकालती है तथा खुलकर पेशाब लाती है। खून की बड़ी गर्मी, विकृत पित्त को भी शांत कर देती है। ये जो नारियल का पानी है वो बहुत ही गुणकारी है। अतः अधिक प्यास लगना, अधिक गर्मी लगना, होठ मुंह सूखने में भी लाभ करता है। यह शरीर शोधक, रोगनाशक, नेचुरल टॉनिक है। दोस्तों, अगर पाचन तंत्र कमजोर है, पाचन ठीक से नहीं होता, मल सख्त आता है, कब्ज रहती है, आंतों में मसाने में गर्मी अधिक है तथा मलाशय में गांठें बन जाती हैं, तो नारियल पानी पाचन तंत्र को शक्ति देता है और गर्मी को दूर करके मल को साफ करता है, कब्ज बवासीर आदि में भी राहत देता है। दोस्तों, अगर शीघ्र पतन की परेशानी है, प्रमेह रोग है, वीर्य का तार बनता है, स्वप्न दोष की समस्या है, संभोग शक्ति कम है, शरीर में मूत्र संस्थान में या वीर्य में गर्मी अधिक हो गई है, बढ़ गई है, तो नारियल पानी का नियमित सेवन करने से कुछ दिनों में ही शरीर की बड़ी गर्मी शांत हो जाती है और मूत्र खुलकर आता है। काम शक्ति, संभोग की शक्ति खूब बढ़ने लगती है, वीर्य गाढ़ा होकर संभोग का समय भी खूब बढ़ा देती है। दोस्तों, अगर आंखें लाल रहती हैं, पित्त विकृति है, आंखों में जलन रहती है, आंखें भारी भरी भरी रहती हैं, नींद नींद सी रहती है, सिर दर्द रहना, याददाश्त की कमी, नेत्रों में जाला आना, नेत्र ज्योति का घटना आदि समस्याओं में भी नारियल पानी अमृत की भांति कार्य करता है और उपरोक्त सारी समस्याओं में बड़ा आराम पहुंचाता है। दोस्तों, अगर चेहरे पर दाग, कील मुहासे, झाइयाँ, झुर्रियाँ पड़ रही हैं तो नारियल पानी रक्त का शोधन करके चेहरे की क्रांति बढ़ाता है तथा कील मुहासे, झाइयाँ आदि का नाश कर देता है और उससे चेहरे पर क्रांति आने लगती है।
दोस्तों, अगर रक्त पित्त यानी नाक, मुंह, गुदा, मूत्र मार्ग से रक्त आ रहा है या रक्त आने की समस्या है, नकसीरी छूटती है, तो नारियल के पानी के साथ मिश्री व इलायची बीजों का चूर्ण मिलाकर सेवन करने से रक्त आना बंद हो जाता है और पीड़ित व्यक्ति को आराम आ जाता है। दोस्तों, अगर अनिद्रा रोग है, नींद नहीं आती, सिर भारी रहता है, आंखें चढ़ी चढ़ी रहती हैं, भरी भरी रहती हैं, तो नारियल का पानी पीने से मस्तिष्क की नसों को आराम मिलता है, रक्त की गर्मी शांत हो जाती है, क्योंकि नारियल पानी शीतलता देने वाला पदार्थ है। इस प्रकार इसे नींद भी खुल कर आने लगती है और मानसिक आराम मिलता है, मानसिक नाड़ियों को जो शक्ति मिलती है। अगर भ्रम हो रहा है, देखी बात समझ में नहीं आ रही है, रास्ता चीज़ें समझ नहीं पा रहे हैं, घुमेरी चक्कर आ रहे हैं, तो नारियल पानी में शक्कर मिलाकर पीने से शीतलता उत्पन्न होकर शांति मिलती है और भ्रम, चक्कर, मूर्छा, प्यास, गर्मी आदि की समस्या दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर अम्ल पित्त की समस्या है, खटास बढ़ गई है, कलेजे पर जलन रहती है, आंतों में जलन हो रही है, तो धनिया बीज चूर्ण दो ग्राम, मधुर क्षार दो ग्राम नारियल पानी के साथ सेवन करने से तुरंत लाभ हो जाता है और डकारें आती हैं और एसिडिटी गायब हो जाती है। दोस्तों, अगर हिचकी आ रही है, बंद नहीं हो रही है, छर्दी विसूचिका है, तो नारियल पानी में बर्फ मिलाकर पीने से तुरंत लाभ हो जाता है। सूखी खांसी है, बलगम नहीं उठता, खांस खांस कर बुरा हाल हो जाता है, तो दूध या नारियल का रस निकाल लें और उसको हल्का गर्म करके पिलाने से सूखी खांसी में आराम आ जाता है और कफ भी आसानी से उखड़ने लगता है। तो इसी प्रकार दोस्तों, अगर गर्भवती स्त्री दूध या नारियल का मिश्री के सावन साथ जो है सेवन करती है, तो प्रसव के समय बच्चा आसानी से बिना कष्ट के पैदा हो जाता है। और यही नहीं, संतान भी गोरी, हष्टपुष्ट व क्रांतिवान होती है। दोस्तों, अगर सिर दर्द आधा सीसी की समस्या है, गर्मी का दर्द होता है, आराम नहीं आता, नींद भी कम आती है, तो यह प्रयोग सभी प्रकार के सिरसूलों का नाश करने के लिए नायाब है। इसके लिए एक नारियल में छेद कर उसमें घी भरकर छेद को बंद कर दें। पकती हुई खिचड़ी के में सीधा ही रख दें। खिचड़ी पकने पर उसको निकाल कर उसमें देसी घी का जो खांड है उसको मिलाकर 60 ग्राम की मात्रा में, काली मिर्च चूर्ण 6 ग्राम की मात्रा में मिलाकर उसको पीस कर रख ले। इसे 30-30 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से बड़ा लाभ होता है। इस प्रकार नारियल प्रकृति द्वारा दिया गया अमृत है तथा स्वास्थ्यकारी स्वास्थ्यकारी टॉनिक है। परिणाम शूल में नारिकेल लवण बड़ा गुणकारी है। इसका पानी सैकड़ों रोगों में हितकारी है। इसका प्रयोग करें, वे अपने वे अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर, सब्सक्राइब करें और दी गई जानकारी का लाभ उठाएं।